हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को विजिटिंग कार्ड के लिए आप एक पर्सपेक्टिव बैकग्राउंड Design आप कैसे बना सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं। तो अभी के लिए क्या है, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ। रेक्टेंगल टूल लेके ऐसे क्लिक करके ड्रैग करना है आपको। एक स्टैंडर्ड विजिटिंग कार्ड का साइज़ क्या आता है, 92 बाई 54 mm आता है। अभी देखो आपका जो यूनिट है इधर इंचेस बता रहा है, तो एक बार आप इस ऑब्जेक्ट को डीसेलेक्ट करो। एक बार बाहर क्लिक करने से क्या है, डीसेलेक्ट हो गया। इसको डीसेलेक्ट करने के बाद अभी क्या है, इधर इंचेस है, इंचेस बता रहा है आपको। इसको क्या करना है, आपको मिलीमीटर्स करना है। अभी देखो यूनिट मिलीमीटर्स में हो गया। अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इधर आपको क्या है एम एम करके बता रहा है। तो अभी आपको इधर क्या साइज देना है, 92 बाय 54 mm देना है। तो देखो अभी ऐसे 92 बाय 54 mm हो गया। होने के बाद अभी इस बॉक्स को ऐसे सेलेक्ट रखते हुए इसको क्या है ऐसे नीचे लाता हूँ, ला के इसको क्या है माउस राइट क्लिक कर देता हूँ। विथ साइज मैं आपको बता रहा हूँ। सो अभी इसका जो हाइट है, इसका जो जो स्ट्रिप हमने बनाया है इसका हाइट क्या है, एक टेन एम एम कर लेता हूँ। टेन एम एम दिया मैंने। देने के बाद आपको क्या करना है, अभी क्या है ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉक्स को भी सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या है बी प्रेस करना है। बी प्रेस करने से क्या हो गया, बॉटम में आ गया। ये क्या है स्ट्रिप पर बॉटम में आ गया। अभी क्या है ऐसे और एक एक बॉक्स लेता हूँ। ऐसे एक बॉक्स लिया मैंने। अभी इसका जो साइज़ क्या है, विड्थ में एक 25 देता हूँ। विड्थ में मैंने 25 दिया। और जो इसका जो हाइट है तो इस स्ट्रिप से भी थोड़ा ज़्यादा हाइट कर रहा हूँ मैं। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, अभी 10 है तो अभी एक ट्वेल्व या 13 देता हूँ। 13 दिया मैंने। ओके, 25 बाय 13 का साइज़ लिया मैंने। अभी शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉक्स को सेलेक्ट करता हूँ। अभी दोनों सिलेक्टेड है। अभी बी बोलता हूँ तो बॉटम में आया, एल प्रेस करता हूँ तो बॉटम लेफ्ट में आ गया। ओके, ये बॉक्स क्या है बॉटम लेफ्ट में आ गया। ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी क्या है, अभी ये थोड़ा विड्थ इसी तरह क्या है और एक एक बॉक्स इधर आता है तो इसको थोड़ा विड्थ ज़्यादा लग रहा है। तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, एक 25 है, इसको अभी एक 23 कर लेता हूँ। 23 किया मैंने। करने के बाद और एक बार इसको सेलेक्ट करके आप क्या करो, एल और बी बोलता हूँ। तो इतना होने के बाद अभी क्या है, एक फ्री हैंड टूल लेता हूँ। फ्री हैंड टूल लेना है, लेके इधर ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। कंट्रोल के साथ लेना है तो स्ट्रेट में आता है। इसको क्या ऐसे लेता हूँ तो देखो अभी 15 डिग्री जंप हो रहा है। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, एक 45 डिग्री ऐसे ये कर लेता हूँ, एंगल देता हूँ इधर। इसको इधर क्लिक कर लिया मैंने। सो 45 डिग्री क्या है, ऐसे एंगल आ गया। इसी तरह क्या है और एक एक लाइन इस पॉइंट से फिर से इस तरफ लेता हूँ। इधर भी क्या है 45 डिग्री लेना है। ऐसे एक बार अगर जंप होता है तो 15 डिग्रीज है, 30 45 लेने के बाद अभी थोड़ा इधर बाहर तक ऐसे लेता हूँ, लेके क्लिक कर लेता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है।
अभी इधर क्या है, ये स्मार्ट फिल टूल लेता हूँ। ये क्या है, स्मार्ट फिल टूल है, इसको लेके इधर क्लिक करता हूँ। इसको भी आप क्लिक करो तो दोनों पोर्शन सेलेक्ट हुआ है। सेलेक्ट करने के बाद अभी क्या करता हूँ, ये जो पोर्शन है इसको और इसको दोनों को सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, वेल्ड करना है। वेल्ड करने से क्या हो गया, अभी ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। देखो अभी ऐसे सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी इन दोनों पोर्शन को भी मुझे स्मार्ट फिल करना है, तो उसके लिए क्या है, फिर से स्मार्ट फिल लेता हूँ। लेके इधर क्या है, देखो स्मार्ट फिल में क्या है, इधर स्पेसिफिक है, कलर सिलेक्टेड है, आपको कौन सा कलर चाहिए वो कलर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी इधर क्लिक करता हूँ, इधर भी एक क्लिक करता हूँ, तो देखो अभी ये दो पोर्शन सेलेक्ट हुआ। शिफ्ट के साथ दोनों को सिलेक्ट करो आप, दोनों को सिलेक्ट करके इधर भी क्या है वेल्ड कर लेता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इस पोर्शन को क्या है, एक ब्लैक शेड दे देता हूँ। सो देखो अभी इसको मैंने ब्लैक शेड दे दिया। ओके, सो अभी ये जो लाइन है इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ। इस लाइन को भी क्या है, इस बॉक्स को, यानी ये जो बॉक्स हमने लिया था इसको भी डिलीट कर देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो स्ट्रिप है इस स्ट्रिप को थोड़ा लाइट शेड देता हूँ। अभी इसमें क्या करता हूँ, ये आप येलो है इसको थोड़ी देर तक आप होल्ड करके रखो। होल्ड करने के बाद अभी देखो इधर जो डार्क शेड कौन सा भी आपको कौन सा चाहिए वो कलर आप इधर दे सकते हैं। देखो भी ऐसा आ गया। ओके, अभी ये जो शेड है ये इसको इसको थोड़ा मर्ज जैसा लग रहा है, तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसमें रेड में आता हूँ। रेड में क्लिक किया मैंने तो रेड शेड आ गया। इसी में क्या है और थोड़ा होल्ड करके आप रखेंगे तो क्या है नंबर ऑफ शेड्स ओपन होता है। तो इसमें क्या है और थोड़ा डार्क कर लेता हूँ। तो इसको क्या है थोड़ी देर तक होल्ड करने के बाद ऐसे मैंने डार्क कर लिया। सो देखो भी ऐसा लग रहा है। अभी ऐसे बाहर से ऐसे ड्रैग करो, यानी ये जो ब्लैक ट्रायंगल जैसा है ये और ये जो मरून है ये दोनों सिलेक्टेड है। इसको कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से क्या हो गया, ग्रुप हो गया। अभी आप क्या करो, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसको ऐसे लेता हूँ तो देखो भी ऐसे फ्लिप हो रहा है। फ्लिप होने के बाद माउस को राइट क्लिक करना है। देखो भी ऐसा आ गया। अभी फिर से क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आर बोल देता हूँ, यानी राइट में अलाइन हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो पूरा कंप्लीट पर्सपेक्टिव आपको दिख रहा है। अभी इसका जो आउटलाइन है, इसको आउटलाइन को क्या है, इसे राइट क्लिक करता हूँ तो आउटलाइन रिमूव हो जाएगा। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसमें क्या करता हूँ, जो टॉप में है इधर और एक एक बॉक्स लेता हूँ ऐसे। सो अभी समझो और एक एक ऐसे बॉक्स लिया मैंने, लेके इसको अभी मैं क्या करता हूँ, अभी इस बॉक्स को क्या है एक थर्टी फाइव है, विड्थ क्या है थर्टी फाइव एम एम देता हूँ, और जो हाइट है इसको क्या है एक फिफ्टीन एम एम देता हूँ। देखिए एंटर दिया मैंने। अभी इस बॉक्स को और शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आर बोलता हूँ तो राइट में आ गया, टी बोलता हूँ तो टॉप में आ गया। ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी इस बॉक्स को क्या है कंट्रोल क्यू बोलता हूँ। कंट्रोल क्यू बोलने से क्या है कन्वर्ट टू कर्व होता है। सो कन्वर्ट टू कर्व करने के बाद अभी क्या है इसको क्या है शेप टूल लेना है। आप इधर जाके भी ले सकते हैं, नहीं तो क्या है अभी ये कन्वर्ट टू कर्व हुआ है, इसी को आप माउस डबल क्लिक करने से भी क्या है शेप टूल आता है। अगर वो ऑब्जेक्ट कन्वर्ट टू कर्व हुआ है तभी वो आता है। तो अभी इसको क्या है इस पॉइंट को इस यहाँ तक लेता हूँ।
सो ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, फिर से फ्री हैंड टूल लेता हूँ। फ्री हैंड टूल लेके ये जो पॉइंट है, नोड है, इस नोड से इधर तक एक ये लेता हूँ। इधर थोड़ा डिस्टेंस रखा है मैंने, तो इधर तक ऐसे लेता हूँ। सो अभी क्या है, इस पॉइंट से फिर से इस नोड से इधर तक लेता हूँ। इसका जो सेंटर है इधर तक लेता हूँ, मिड पॉइंट तक लिया मैंने। सो देखो आपको ये समझ में आ रहा है। तो इसमें भी अभी कुछ शेड देता हूँ मैं भी। सो इसके लिए क्या है, स्मार्ट फिल लेता हूँ, लेके इस दोनों पोर्शन क्लिक करता हूँ। दोनों पोर्शन सेलेक्ट हुआ अभी, यानी फिल हुआ है। स्मार्ट फिल से क्या होता है, एक अलग ऑब्जेक्ट बन जाता है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ, यानी ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। फिर से आप क्या करो, इधर भी स्मार्ट फिल करो, इधर भी स्मार्ट फिल करो। अभी ये जो ऊपर का जो पोर्शन है, इस पोर्शन को अभी मैं क्या करता हूँ, ब्लैक कलर दे देता हूँ। ओके, ब्लैक दिया मैंने। अभी इस पोर्शन को क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल से थोड़ा शेड देता हूँ। तो इसके लिए भी मैं क्या करता हूँ, इधर क्या करो आप, इंटरेक्टिव फिल टूल में आ जाओ। इंटरेक्टिव फिल टूल में आने के बाद ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। तो देखो अभी ऐसे एक, एक ये आ रहा है। तो अभी इधर वाइट आ रहा है, तो इसको मुझे ब्लैक करना है, तो ब्लैक में क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ऐसे डेप्थ आता है, थोड़ा इसको और थोड़ा एंगल देता हूँ इधर। सो एंगल देता हूँ तो देखो अभी ऐसे इसका ही शेडो है वैसा लग रहा है। ओके, ये आपको कंप्लीट पर्सपेक्टिव दिखता है, ये आपको समझ में आ रहा है। ओके, सो अभी इतना होने के बाद अब इन सबको सिलेक्ट करके इधर जो क्रॉस मार्क है, इधर आने के बाद आपको माउस राइट क्लिक करना है, तो आउटलाइन रिमूव हो जाएगा। इधर क्या है, Logo वगैरह आप रख सकते हैं और जो भी मैटर देना है इधर मैटर वगैरह टाइप कर सकते हैं आप। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके क्या है ऐसे राइट साइड में लेके माउस राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने से कॉपी हो गया, उसको कंट्रोल जी बोल देता हूँ। अभी नेक्स्ट और एक, एक बताऊंगा मैं आपको। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके डिलीट कर दिया मैंने। अभी इसी तरह क्या है, मुझे इधर क्या है एक टेन एम एम डिस्टेंस रख के मुझे और एक एक ये क्रिएट करना है। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, गाइडलाइन इधर क्या है, ये जो कॉर्नर से क्या है इसको ड्रैग करके ऐसे लेता हूँ। जैसे ही इस कॉर्नर पे स्नैप होता है, अभी देखो ये पॉइंट पे स्नैप हो रहा है, स्नैप होने के बाद छोड़ देता हूँ तो देखो अभी एक्स और वाई एक्सिस क्या है, जीरो हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। हम्म, एक्स और वाई एक्सिस क्या है, जीरो हो गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्या है गाइडलाइन लेता हूँ। गाइडलाइन लेके आपको क्या करना है, माइनस टेन बोलता हूँ। माइनस टेन बोलने से क्या हो गया, टेन एम एम नीचे आ गया गाइडलाइन। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके मुझे क्या करना है, इधर तक लाके स्नैप करना है इस पोर्शन को। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर लेने से पहले अभी मैं क्या करता हूँ, व्यू में आके स्नैप टू गाइड्स को एक्टिव रखो आप। इधर क्या है, स्नैप टू गाइड्स है, इसको एक्टिव रखता हूँ। रख के अभी ये जो कॉर्नर का जो नोड है इसको होल्ड करते हुए इसे ड्रैग करता हूँ।
जैसे ही इधर आके स्नैप होता है, देखो अभी ये स्नैप हो रहा है। स्नैप होने के बाद क्लिक किया है, ऐसे माउस राइट क्लिक कर देता हूँ। राइट क्लिक करने से क्या हो गया, और एक एक कॉपी बन गया। ओके, अभी जो गाइडलाइन है इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ, यानी गाइडलाइन क्या है, डिलीट हो गया। गाइडलाइन को रिमूव करने के बाद अभी क्या है, फिर से स्मार्ट फिल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक कर देता हूँ। ओके, क्लिक करने के बाद अभी ये जो पोर्शन है इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके, देखो अभी ये एक अलग टाइप का हो गया। अभी इन सबको सेलेक्ट करो, अभी इसको ऐसे ही रखता हूँ, अभी इसको वर्टिकल कर लेता हूँ। वर्टिकल मिरर किया मैंने, यानी वो पोर्शन ऊपर आ गया, अभी ये पोर्शन नीचे है। ओके, अभी फिर से मैं क्या करता हूँ, इधर फ्री हैंड टूल ले लो आप। फ्री हैंड टूल लेके आपको क्या करना है, ये जो नोड है इस नोड से ऐसे क्लिक करके ऐसे लेता हूँ, तो कंट्रोल के साथ ले रहा हूँ मैं। ओके, ऐसे लाइन थोड़ा बाहर तक लिया मैंने। उसी तरह क्या है, इस नोड से लेना है। अभी देखो इधर नोड करके आपको बता रहा है, इधर से इधर तक ऐसे लेता हूँ। इतना लेने के बाद अभी क्या है, फिर से आप क्या करो, स्मार्ट फिल टूल ले लो, लेके इधर क्लिक करता हूँ। सो क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर भी आप ले सकते हैं, लेकिन क्या है बाद में इसी को हम कॉपी कर लेते हैं इधर। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इस पोर्शन को क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ। इंटरेक्टिव फिल टूल लेके ऐसे ड्रैग करता हूँ, तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो अभी इसको क्या है, एक ब्लैक शेड देता हूँ। सो ब्लैक शेड दिया मैंने, तो देखो अभी ऐसा आ रहा है। ओके, सो इसको थोड़ा एंगल भी देता हूँ ऐसे, तो देखो अभी ऐसा आ रहा है। सो और थोड़ा ऐसा डिस्टेंस रखो आप, थोड़ा लाइट रखा मैंने, पूरा डार्क ब्लैक नहीं लिया है, थोड़ा लाइट में लिया है। तो अभी इसको क्या है, सेम पोर्शन मुझे इस तरफ लेना है, तो इसको कंट्रोल के साथ ऐसे होल्ड करके ऐसे ड्रैग करो, राइट क्लिक करो, तो एक कॉपी आ जाता है। एक कॉपी आ गया। कॉपी आने के बाद इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके आर बोल दो आप, तो देखो भी इस तरफ आ गया। ओके, अभी ये जो लाइन है इस लाइन को क्या है, रिमूव कर देता हूँ। ओके, अभी देखो आपको थोड़ा पर्सपेक्टिव लग रहा है। ओके, अगर और थोड़ा आपको डेप्थ में लाना है तो आपको क्या करना है, फिर से इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ, लेके ब्लैक पोर्शन को और थोड़ा इस, इस तरफ लेके आ जाओ, तो क्या है और थोड़ा डार्क बनता है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो इतना लेने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इसका जो हाइट है इसको और एक एक एरो जैसा मुझे बनाना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर से इस नोड से इधर क्लिक करना है, फ्री हैंड टूल लिया है, फ्री हैंड टूल से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ऐसे क्लिक करता हूँ, तो देखो अभी एक लाइन आ गया। अभी इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस लाइन को इस तरफ ले लेता हूँ, यानी फ्लिप हो रहा है। फ्लिप होने के बाद आपको क्लिक छोड़ देना है। इधर क्या है और एक एक लेता हूँ, लेके फिर से आप क्या करो, इसको राइट क्लिक करो, तो और एक एक कॉपी बन गया। कॉपी करने के बाद अभी जो इसका जो नोड है, इधर नोड पॉइंट है, इस पॉइंट को होल्ड करते हुए ऐसे लेके आता हूँ। इधर जैसे ही स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ देना है। देखो अभी ऐसा आ गया। अभी क्या है, फिर से क्या है, फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके इस पॉइंट से इस पॉइंट तक एक लाइन ड्रॉ कर लो आप। लाइन ड्रॉ करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसमें फिर से एक स्मार्ट फिल कर लेता हूँ। इसको क्या है, एक स्मार्ट फिल लेता हूँ, स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक कर दिया तो अलग ऑब्जेक्ट बन जाता है। देखो अभी ऐसे अलग ऑब्जेक्ट बन गया है।
ओके, सो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, इधर एक रेड शेड दिया मैंने। ओके, नहीं तो इसमें क्या है, थोड़ा डार्क शेड दे दो आप, थोड़ा डार्क रेड दिया मैंने, यानी मरून शेड दिया मैंने। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, एक रेक्टेंगल टूल लेता हूँ। रेक्टेंगल टूल लेने के बाद अभी इधर क्या है, ये पॉइंट है, इस पॉइंट पे जैसे इधर नोड करके आपको दिखा रहा है, स्नैप होता है, तभी क्लिक करके ऐसे एक स्ट्रिप लेता हूँ। अभी इस स्ट्रिप को मुझे इस पॉइंट तक वेल्ड करना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पिक टूल लिया मैंने। अभी इस पॉइंट को लेके ऐसे ड्रैग करता हूँ, कर्सर को क्या है ऐसे नीचे इस पॉइंट पे लेके आता हूँ। जैसे इधर नोड करके दिखता है तभी आपको क्लिक को छोड़ देना है। सो अभी क्या है, इसको थोड़ा ऐसे हाइट में लेता हूँ। अभी ये सेंटर करके आपको बता रहा है, आपको जितना चाहिए उतना हाइट आप रख सकते हैं। तो अभी इस बॉक्स को क्या है, कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। उससे पहले अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप को एक ब्लैक शेड दे देता हूँ, तो और थोड़ा डेप्थ में दिखेगा। तो अभी इस बॉक्स को क्या है, कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। कंट्रोल क्यू बोलने से क्या है, कन्वर्ट टू कर्व हो गया। कन्वर्ट टू कर्व करने के बाद अभी क्या है, शेप टूल लेता हूँ, लेके इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके इधर प्लस बोलता हूँ, तो देखो अभी ये पॉइंट क्या है, इस तरफ आ गया। तो एक्चुअली हमको क्या चाहिए, पॉइंट इस तरफ चाहिए, तो इसको इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके प्लस बोल दो आप, तो देखो अभी इस पॉइंट इधर आ गया। प्लस बोलने के बाद कहीं पे भी क्लिक नहीं करना है, और एक एक बार करना है, यानी दो बार प्लस कर लिया मैंने। तो देखो अभी ऐसे पॉइंट्स आ गए। अभी इसमें आपको क्या करना है, जो मिडिल पॉइंट है इसको छोड़ के ये दोनों पॉइंट को आपको सिलेक्ट करना है। तो अभी इधर क्या है, ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी इसको आप क्या करो, इधर क्लिक करो, शिफ्ट के साथ इस पॉइंट को भी सिलेक्ट करो। तो देखो अभी दोनों पॉइंट सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट करने के बाद अभी इधर आता हूँ, ये क्या है, स्ट्रेच और स्केल नोड करके है, इधर क्लिक करना है। अभी ये सिलेक्शन पॉइंट आता है। अभी ऐसे क्या है, ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। आपको जितना डिस्टेंस चाहिए उतना डिस्टेंस आप रख सकते हैं। अगर चाहे तो आप इधर जो विड्थ है इधर तक आप रख सकते हैं। अभी एक गाइडलाइन लेता हूँ, गाइडलाइन लेके इधर तक लिया मैंने। तो अभी इसमें क्या है, इस पॉइंट्स को आपको सेलेक्ट करना है। इस पॉइंट को ऐसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, स्ट्रेच और स्केल नोड लेना है। लेके इस तरफ क्या है, थोड़ा जूम कर लेता हूँ। शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। जैसे इधर स्नैप होता है तब मैं क्लिक को छोड़ देता हूँ। तो दोनों तरफ ऐसा हुआ है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो बाहर एक बार क्लिक करो, क्लिक करके ये जो मिडिल में जो पॉइंट है, इस पॉइंट को क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए आपको ड्रैग करना है। आपको जितना डिस्टेंस लेना है उतना डिस्टेंस आप लेके इधर क्लिक छोड़ सकते हैं। देखो अभी ऐसा आ गया। तो अभी ये एरो मार्क जैसा आपको दिख रहा है। इस तरह क्या है, बहुत सारे आप पर्सपेक्टिव Design आप बना सकते हैं। अगर चाहे तो आप सेम कलर इधर देना है तो इसको क्या है, सेम कलर आप दे सकते हैं। देखो अभी ऐसा आ गया, ये आपको थोड़ा पर्सपेक्टिव लग रहा है। ओके, अभी इस गाइडलाइन को क्या है, डिलीट कर देता हूँ। अभी इन सबको सिलेक्ट करो आप, इन सबको जो बॉटम में जितना भी हमने बनाया इन सबको सिलेक्ट करके आउटलाइन को क्या है, माउस राइट क्लिक कर देता हूँ। तो देखो अभी ऐसे रिमूव हो गया। तो भी आपको क्या है, ऐसे पर्सपेक्टिव दिख रहा है। इसमें थोड़ा आप शेड, जो नीचे का जो शेड है इस शेड को थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, थोड़ा डार्क कर लेता हूँ मैं। थोड़ी देर तक आपको होल्ड करना है, होल्ड करके थोड़ा डार्क कर लेता हूँ। तो देखो अभी ये डिफरेंस आपको दिख रहा है। सो इसको भी थोड़ा लाइट कर लेता हूँ। होल्ड करना है, होल्ड करके क्लिक करना है तो चेंज हो जाता है। ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, इन सबको सेलेक्ट करो आप, सेलेक्ट करके इधर और एक एक ऐसे डुप्लीकेट कर लेता हूँ। और एक एक छोटा ऑप्शन है वो भी बता देता हूँ आपको। अभी क्या है, इधर क्या है, इसको इन सब पोर्शन को ऐसे डिलीट कर दिया मैंने। अभी इसको डिलीट करने के बाद इन सबको सेलेक्ट करो आप, सेलेक्ट करके इसको वर्टिकल करता हूँ। वर्टिकल करने से ये नीचे आ गया। अभी इसमें क्या है, थोड़ा एंगल ऐसा थोड़ा ज़्यादा है तो इस एंगल को थोड़ा कम कर लेता हूँ। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इस पोर्शन को अनग्रुप करो आप, कंट्रोल यू बोलने से अनग्रुप होता है। अभी ये जो ब्लैक स्ट्रिप है इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी इसको क्या है, इधर से इधर फ्री हैंड टूल लेता हूँ। फ्री हैंड टूल लेके इस नोड को इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके कंट्रोल के साथ अभी देखो स्ट्रेट में आ रहा है तो कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस तरफ लेता हूँ तो देखो 15 डिग्री जंप हो रहा है। और एक बार लेता हूँ तो ऐसे देखो 30 डिग्री जंप हो गया, इधर क्लिक कर लेता हूँ। तो अभी क्या है, इधर स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करता हूँ, इसको भी आप क्लिक करो, यानी दो पोर्शन हो गए अभी। अभी क्या है, इसको क्लिक करता हूँ पहले, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस पोर्शन को लेना है। अभी इसको भी शिफ्ट से ही होल्ड करते हुए क्लिक करता हूँ, क्लिक करके वेल्ड कर लेता हूँ। अभी ये वेल्ड हो गया। अभी इधर क्या है, इधर से मुझे क्या करना है, इधर से फिर से इस नोड से इधर क्लिक करके ऐसे नीचे लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए लेना है तो 15 30 डिग्रीज लेके इधर क्या है, इधर और एक बार क्लिक कर लेता हूँ। तो देखो भी और एक एक पोर्शन ये आ गया। इसको क्या है, फिर से इधर क्लिक करो आप, क्लिक करके इस पोर्शन को क्या है ऐसे ब्लैक कलर दे देता हूँ। तो ब्लैक कलर दिया मैंने, देने के बाद अभी क्या है इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ। इस लाइन को भी आप क्या करो, डिलीट कर दो। अभी क्या है, इन दोनों को क्या है थोड़ा कलर भी मुझे चेंज करना है तो इस स्ट्रिप को भी आप डिलीट कर दो। इधर इसको डिलीट किया मैंने, तो इसमें कुछ शेड मुझे चेंज करना है, थोड़ा लाइट शेड देता हूँ। तो अभी इसको क्या है ग्रीन शेड दे दिया मैंने। सो देखो भी ग्रीन शेड आ गया। अभी इसको क्या है ब्लैक ही रखता हूँ। अभी ये जो पोर्शन है इसको क्या है थोड़ा डार्क ग्रीन देता हूँ। इस ग्रीन को होल्ड करते हुए इधर क्या है इसे थोड़ा डार्क कलर दे दिया मैंने, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इधर से ड्रैग करो आप, इन दो, ये दोनों ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड है, इसको कंट्रोल जी बोलता हूँ। अभी इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस पॉइंट से क्या है इस तरफ लाता हूँ। जैसे ही फ्लिप होता है माउस राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आर बोलता हूँ तो राइट में आ गया। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सबको सेलेक्ट करो आप, सेलेक्ट करके थोड़ा ऐसे कंट्रोल के साथ ऐसे ऊपर लेता हूँ। ऊपर लेके अभी देखो कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे लेके माउस राइट क्लिक कर देता हूँ तो और एक एक कॉपी बन गया। अभी इसको और इसको सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, वेल्ड करना है, तो वेल्ड हो गया। देखो अभी ये स्ट्रिप क्या है, दोनों स्ट्रिप नीचे आ रहा है तो इसको सिलेक्ट करो आप, शिफ्ट के साथ इसको भी सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके शिफ्ट पेज अप करना है। तो देखो अभी ऐसा ऊपर आ गया। अभी इस पोर्शन को क्या है थोड़ा डार्क शेड देता हूँ, थोड़ी देर तक आप कलर होल्ड करके रखो, होल्ड करके इधर क्या है ऐसे डार्क शेड दे देता हूँ। ओके, थोड़ा डार्क देना है।
थोड़ा डार्क शेड दिया मैंने। अभी ये जो अंदर का पोर्शन है इसको मैक्सिमम डार्क दे देता हूँ। तो थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, होल्ड करके पूरा कंप्लीट डार्क दे, दे दिया मैंने। सो इस पोर्शन को क्या है और थोड़ा डार्क कर लेता हूँ। ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी ऐसा आ गया। अभी मुझे क्या करना है, इधर इस पोर्शन को ब्लैक करना है। अभी देखो ये ग्रुप्ड है तो इसको अनग्रुप करता हूँ। अनग्रुप करो आप, इसको भी अनग्रुप करो। अनग्रुप करके ये जो पोर्शन है, ये दोनों पोर्शन को सेलेक्ट करो आप, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको भी ब्लैक देता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी क्या है, इन दोनों को मैंने वेल्ड किया था, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से आप क्या करो, ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लो। लाइन ड्रॉ करके अभी इन दोनों को सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट के साथ इस स्ट्रिप को सेलेक्ट करके ई एंड सी बोलता हूँ। अभी बैक माइनस फ्रंट करता हूँ तो देखो भी ये कट हो गया। अभी इसको कंट्रोल के भी बोल दो आप तो ब्रेक होता है। तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ा लाइट शेड देता हूँ। थोड़ी देर तक आप होल्ड करो, होल्ड करके थोड़ा लाइट शेड देता हूँ। देखो भी लाइट शेड आ गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मुझे लाइन ड्रॉ करना है, तो उसके लिए अभी फ्री हैंड टूल लेता हूँ। लेके आप इधर इस पॉइंट को नोड को क्लिक करो। क्लिक करने के बाद कंट्रोल को होल्ड करते हुए आपको ऐसे लेना है। जैसे ही इधर स्नैप होता है नोड पे तभी आपको क्लिक करना है। देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इस लाइन को क्या है, इधर इस तरफ लेता हूँ। लेके आपको क्या करना है, इसको रोटेट करना है और एक बार आप क्लिक करो। क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे स्ट्रेट में ले लेता हूँ। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, विड्थ के लिए इसका विड्थ कितना लेना है, इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को भी ड्रॉ कर लेता हूँ। इधर फ्री हैंड टूल ले लो आप, इधर से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ऐसे लेता हूँ। देखो भी ऐसा आ गया। तो इसको भी क्या है, स्ट्रेट लाइन बना लेता हूँ अभी इधर, और एक बार क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। तो देखो भी ऐसे स्ट्रेट आ गया। तो अभी क्या है, इस नोड को आपको लेना है, होल्ड करके ऐसे ड्रैग करके इस नोड पे स्नैप कर देता हूँ। अभी इस लाइन को क्या है, इतना थिकनेस देना है, तो इसके लिए अभी मैं इस लाइन को क्या करता हूँ, कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलता हूँ। इसके लिए क्या है, अरेंज में जाना है, कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलता हूँ। बोलने के बाद अभी इस पॉइंट को ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करते हुए कर्सर को इस पॉइंट पे लेके आना है। जैसे इधर नोड करके स्नैप होता है तभी आपको छोड़ना है। यानी ये क्या हो गया, अभी लाइन ऑब्जेक्ट हो गया है। अभी इस लाइन को क्या है, डिलीट कर देता हूँ। अभी इस स्ट्रिप को क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल लेके, अभी देखो ये क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल है, ये ब्लेंड टूल के अंदर आता है, ऐसे लास्ट में है। इसको क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो भी ये ट्रांसपेरेंट बन गया। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है, थर्टी डिग्री रोटेट करता हूँ। इसको और एक बार क्लिक करना है। क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ तो थर्टी डिग्री रोटेट हो गया। रोटेट होने के बाद आपको क्या करना है, अभी क्या है, ये जो पॉइंट है, नोड है, इस नोड को होल्ड करते हुए इस नोड पे लाके ऐसे स्नैप कर देता हूँ। तो देखो अभी ऐसे स्नैप हो गया। स्नैप होने के बाद क्लिक को छोड़ देना है। सो इतना होने के बाद इस सब्जेक्ट को मुझे क्या करना है, अभी बिटमैप करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, बिटमैप में आता हूँ। बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप बोलना है।
कन्वर्ट बिटमैप यानी इमेज हो जाता है, इसको रेजोल्यूशन 300 है, मोड आरजीबी है, आप चाहे तो सी एम के कर सकते हैं। सो एंटीलाइज एक्टिव है, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड एक्टिव रखना है, नहीं तो वाइट बैकग्राउंड आ जाता है, तो इसको ओके बोल देता हूँ। सो इतना होने के बाद अभी क्या है, शेप टूल लेता हूँ, लेके आपको क्या करना है, इस पॉइंट को इधर क्या है, इधर थोड़ा जूम कर लेता हूँ, इधर एक पॉइंट कर लेता हूँ। डबल क्लिक करने से पॉइंट बनता है। इस पॉइंट को क्या है, इधर तक लाके इधर स्नैप कर देता हूँ, तो देखो भी ऐसा आ गया। अभी इसी तरह क्या है, इन दोनों पॉइंट्स को ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप, दोनों पॉइंट सिलेक्टेड है। हाँ, इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ऊपर की तरफ लेना है, तो देखो भी ऐसा आ गया। सो ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी इधर भी स्नैप होने के बाद मैंने छोड़ दिया। तो अभी क्या है, इसको सिलेक्ट करते हुए कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे और एक एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ, तो सेम आ जाता है। देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको सिलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करो आप, इसको कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ग्रुप हो गया। इस पॉइंट को अभी क्या है, होल्ड करते हुए इस तरफ लेता हूँ, माउस राइट क्लिक करना है। देखो अभी ऐसा आ गया। तो इस पॉइंट को क्या है, फिर से इस नोड को लेके इस नोड पे लाके स्नैप कर देता हूँ। स्नैप होने के बाद छोड़ देना है। देखो अभी ऐसे आपको तो कंप्लीट थ्री डी दिख रहा है आपको। इसके ऊपर कुछ टाइप भी आप कर सकते हैं। अभी समझो कुछ टाइप करके मुझे इस पर बिठाना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर टेक्स्ट टूल लेके इधर क्लिक करो आप, क्लिक करके इधर क्या है कुछ टाइप कर लेता हूँ। तो अभी इसमें क्या है, थोड़ा बोल्ड फॉन्ट लेता हूँ। बोल्ड फॉन्ट लिया मैंने। अभी क्या है, मुझे इसको सेंटर में लाना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, ये टेक्स्ट सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करो आप। सिलेक्ट करके इसको क्या है ई एंड सी बोलता हूँ, तो देखो अभी ऐसे सेंटर में आ गया। सेंटर में आने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको अभी इसको थोड़ा पर्सपेक्टिव बनाना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्या है एनवलप टूल करके आता है, एनवलप टूल लेता हूँ। एनवलप टूल लेने के बाद आपको क्या करना है, इधर इस ऑप्शन पे आना है। ये क्या है, स्ट्रेट लाइन मोड करके है, स्ट्रेट लाइन मोड में आके क्लिक करके इसको क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करना है। तो देखो भी ऐसे ले रहा हूँ, थोड़ा वाइड किया मैंने। वाइड करने के बाद इधर क्या है, माउस को छोड़ देता हूँ, तो देखो भी ऐसा ये पर्सपेक्टिव बन गया। सो इसी तरह क्या है, इधर आप और भी कुछ टाइप करना है तो कर सकते हैं। इधर ग्राफिक्स करके लेता हूँ, ग्राफिक्स करके लिया मैंने, तो इसको भी क्या है थोड़ा ऐसे बोल्ड कर लेता हूँ, करके इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करता हूँ। अभी इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करके ई एंड सी बोलता हूँ, तो देखो भी ऐसे सेंटर में आ गया। अभी इसको मुझे क्या करना है, इसको भी पर्सपेक्टिव करना है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से एनवलप टूल में आना है। एनवलप टूल में आके आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को क्लिक करना है, स्ट्रेट लाइन मोड करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करके आपको क्या करना है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करना है, तो देखो भी ऐसा पर्सपेक्टिव बनता है। सो इतना लेने के बाद अभी क्या है, क्लिक छोड़ देता हूँ, तो देखो भी ऐसा पर्सपेक्टिव आपको दिख रहा है।
उसके ऊपर ये वैसा लग रहा है। अगर चाहे तो आप कलर वगैरह चेंज करके आप यूज़ कर सकते हैं। सो इसका कलर क्या है अभी एक रेड दिया मैंने। सो इस तरह क्या है, अब बहुत सारे पर्सपेक्टिव Design आप बना सकते हैं। अभी इन सबको सेलेक्ट करके ग्रुप करता हूँ, कंट्रोल जी किया मैंने। सो देखो भी इतना Design हमने बना लिया है। सो अभी इसको इस तरफ लेता हूँ, ये आपको सब समझ में आ गया। अभी देखो इस तरह क्या है, बहुत सारे आप Design आप बना सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।